दोस्तों, तरबूज, खरबूजा या सब्जियों की फसल में हमने सबसे ज़्यादा aliette fungicide के यूज करना आपको बताया है। आज मैं aliette fungicide के बारे में A to Z information cover करूंगी कि aliette fungicide को कौन-कौन सी डिजीज कंट्रोल करने के लिए यूज में लेना चाहिए, इसका टेक्निकल क्या है, कौन-कौन सी फसलों में यूज कर सकते हैं, जानने के लिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों, वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहें।
bayer के aliette fungicide की केमिकल कंपोजिशन की बात करें तो इसमें आता है fosetyl aluminium 80% percent WP form में आता है, वेटेबल पाउडर फॉर्म में ये आता है। दोस्तों, bayer का aliette fungicide truly systemic fungicide है, यानी कि इसमें जड़ों से पत्तियों तक और पत्तियों से जड़ों की तरफ सर्कुलेट प्लांट के अंदर सर्कुलेट होने की कैपेसिटी होती है। जाइलम फ्लोएम एक्शन पे ये आधारित है, ये कह सकते हैं, इसलिए इसको ट्रूली systemic fungicide कहा जाता है। अगर क्रॉप्स की बात करें कि इसको कौन-कौन सी फसलों में यूज कर सकते हैं, तो हमारे सब्जी वर्गीय फसलें जैसे कि मिर्च है, टमाटर, लौकी, बैंगन, खीरा, करेला, साथ ही तरबूज, खरबूज, अदरक में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, अदरक में यूज कर सकते हैं। उसके अलावा बागवानी में भी बहुत सारे प्लांट्स में यूज किया जाता है, जैसे कि अनार, सेब, संतरा, अंगूर। रबी खरीफ की फसलों में जैसे कपास, जीरा वगैरह में डिजीज ज़्यादा आती हैं तो इनमें यूज किया जाता है। यानी कि लगभग हमारे सभी प्रकार की फसलों में इसको यूज किया जाता है जिनमें रूट से संबंधित डिजीज ज़्यादा आती हैं। अब अगर डिजीज़ की बात करें कि यह fungicide कौन-कौन से डिजीज़ को इफ़ेक्टिव तरीके से कंट्रोल करता है, तो दोस्तों चाहे सब्जी वर्गीय फसलें हों, कोई सी भी फसलें हों, शुरुआती स्टेज में आप चाहे नर्सरी तैयार करें या प्लॉट में भी अगर डायरेक्ट सीड लगाए तो शुरुआती स्टेज में तीन डिजीज सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है, जड़ गलन, रूट रॉट, डंपिंग ऑफ और थर्ड है collor rot. ये तीन डिजीज़ सबसे ज़्यादा आते हैं। इनकी अगर ड्रेंचिंग करते हैं तो बहुत ही इफ़ेक्टिव तरीके से ये कंट्रोल करता है तीनों ही डिजीज़ को, यानी जड़ों से संबंधित डिजीज़ को अच्छी तरीके से कंट्रोल करता है। और इनके अलावा phytophthora, root rot, downy mildew आदि बहुत सारी फंगस जनित डिजीज़ को ये कंट्रोल करता है। अब अगर इसकी प्राइस की बात करें तो 100 ग्राम, 250 ग्राम, 500 ग्राम, 1 केजी के पैकेट भी इसके मार्केट में अवेलेबल होते हैं। 500 ग्राम का पैकेट लगभग साढ़े ग्यारह सौ रुपये के समथिंग मार्केट में अवेलेबल हो जाता है और 1 केजी का लगभग तेईस सौ रुपये के समथिंग मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। प्राइस थोड़ी अप डाउन हो सकती है।
डोज की बात करें कि इसकी परफेक्ट डोज क्या होनी चाहिए। दोस्तों, अगर आप नर्सरी वगैरह में इसकी ड्रेंचिंग करती है, डोज दो तरीके से मैं कवर करूँगी। अगर आप नर्सरी वगैरह या छोटे प्लांट्स हैं जिनका अभी जर्मिनेशन हुआ है, उनमें आप ड्रेंचिंग कर रहे हैं, जैसा कि मैंने बताया collor rot है, रूट रोट है या फिर डंपिंग ऑफ है, उनके लिए अगर ड्रेंचिंग कर रहे हैं तो एक से डेढ़ ग्राम पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके आप ड्रेंचिंग करें। सफिशियंट डोज है ये, बिल्कुल परफेक्ट डोज यही है। और अगर आपकी फसल थोड़ी बड़ी हो चुकी है या बहुत ज़्यादा डिजीज आ चुकी हैं या लगातार आप आपके प्लॉट में सब्जी वर्गीय फसलें करती हैं और डिजीज बहुत ज़्यादा आती हैं, रूट से संबंधित डिजीज ज़्यादा आती है, तो दो ग्राम पर लीटर के हिसाब से भी आप घोल तैयार कर सकते हैं। दो ग्राम पर लीटर के हिसाब से घोल बिल्कुल परफेक्ट है, इससे ज़्यादा डोज आप यूज ना करें। बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट मिलता है एक से डेढ़ ग्राम भी, लेकिन अगर ज़्यादा ही प्रॉब्लम है तो दो ग्राम सफिशियंट रहेगा। दो ग्राम पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करें। आप स्प्रे भी कर सकते हैं और ड्रेंचिंग भी कर सकते हैं, लेकिन रूट से संबंधित डिजीज है तो फिर आपको ड्रेंचिंग ही करनी होगी। और एक एकड़ की बात करें तो 300 से 400 ग्राम प्रति 200 लीटर पानी में घोल तैयार करके आप स्प्रे करें या फिर ड्रेंचिंग करें, सफिशियंट डोज रहेगी। रेन फास्टनेस समय है इसका दो घंटे, दो घंटे तक बारिश नहीं आएगी तो पूरा हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपकी फसलों में देखने को मिलेगा।
और इसका ड्यूरेशन है 12 से 15 दिन तक इसका असर आपकी फसलों में देखने को मिलेगा।
विशेष सावधानी, इसके साथ में कॉपर बेस्ड fungicide या फिर सल्फर या सल्फर बेस्ड fungicide आते हैं उनको यूज नहीं करना है। इसके स्प्रे या ड्रेंचिंग के कम से कम दो से तीन दिन पहले यूज ना करें फसल में और दो से तीन दिन बाद तक भी यूज ना करें। बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है।
जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भी किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।